दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज का विषय है कि Cheque bounce के मुकदमे में अगर चेक Stop Payment करा दी गई है, अक्सर देखा जाता है कि कोई चेक दी गई, भले ही कोई लीगल ट्रांजैक्शन हुआ हो या लीगल ट्रांजैक्शन नहीं है और अकाउंट में पैसे भी नहीं हैं, चेक देने के बाद व्यक्ति उसका Stop Payment करा देता है। तो Stop Payment करवा देने के बाद 138 का मुकदमा, 138 एन एक्ट का मुकदमा आता है, तो उस पर उस Stop Payment के होने का क्या प्रभाव पड़ेगा? क्योंकि विधि में, विधि की जो मंशा है वो Stop Payment मात्र करा देने से 138 एन आई एक्ट का मुकदमा रुकता नहीं है। वो इसलिए नहीं रुकता है कि आपका जो ट्रांजैक्शन है, आपने जो चेक दी थी वो तो किसी लीगल ट्रांजैक्शन के तहत ही दी थी, और जब आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो चेक है, आपने जो 138 एन आई एक्ट का मुकदमा है उसके जो आवश्यक तत्व हैं वो पूरे हो गए। आपने कोई लीगल ट्रांजैक्शन किया, उस लीगल ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए, माने आपने अपनी किसी लाइबिलिटी को पूरा करने के लिए या अन्य किसी प्रकार से कोई चेक किसी व्यक्ति को दिया है और उस समय आपके खाते में पर्याप्त धनराशि नहीं थी, आपने आपका वो चेक लगाया गया, आपने उससे पूर्व ही उसको Stop Payment करा दिया, तो लाइबिलिटी तो आप पर तब थी, उस समय आपसे अपराध हो गया जिस समय आपने उसको चेक दिया था और आपके खाते में पैसा नहीं था। आप उसका पैसा जमा करते और जमा करने के बाद वो चेक Stop Payment ना करवा करके उसको पेमेंट हो जाने देते और बाद में उससे उस पैसे के लिए रिकवरी का मनी सूट दाखिल करते, तो ये लीगल ट्रांजैक्शन है, इसमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर आपने Stop Payment कराया है और जानबूझ करके कराया है तो उसमें दो स्टेजेस बनती हैं, क्योंकि एन आई एक्ट का जो मुकदमा है 138 का, ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग है। ये मुकदमा जैसे ही कोर्ट में परिवाद प्रस्तुत किया जाएगा, परिवाद सबसे पहले एडमिशन होगा, एडमिट हो जाएगा। एडमिट होने के बाद परिवादी की और परिवादी के अन्य साक्षी गणों की, माने अन्य साक्ष्य की परीक्षा होगी और उसके बाद आप जो एक्यूज पर्सन हैं उनको तलब कर लिया जाएगा। नॉर्मली ऐसा होता है, क्योंकि इसमें जो भी प्रोविजंस हैं अगर उसमें डिले नहीं है और टाइम पर लीगल नोटिस भेजी गई है, सही पते पर नोटिस की तामीली हो गई है और तामीली के 15 दिन के बाद तक आप पैसा देने में असफल रहे हैं, एक्यूज पर्सन असफल रहा है, तो इसके उसके विरुद्ध प्रिजुम्पशन यही है कि आपने एक्यूज व्यक्ति को किसी लीगल ट्रांजैक्शन या लीगल लाइबिलिटी के लिए ही चेक जारी किया होगा, चेक पर आपके ही हस्ताक्षर हैं, आपको पैसा देना था, आपके अकाउंट में धन नहीं था, इसलिए आप इस अपराध के दोषी हैं। ये प्रिजुम्पशन है, ये उसका माने न्यायालय जो है यही अवधारित करेगा, यह अवधारणा होगी उसकी। प्रिजुम्पशन माने होता है अवधारणा। लेकिन अगर आपके अकाउंट में पैसा था और फिर भी आपने Stop Payment करा दिया है, तब स्टेज दूसरी होगी। उस स्थिति को आप हानेबल कोर्ट को अवगत कराएं और तुरंत अपना परिवाद खारिज करा दें। माने दो स्टेजेस हैं। देखो, इस वीडियो को एक्यूज पर्सन भी देखते हैं, परिवादी भी देखते हैं, देखेंगे। तो मैं दोनों लोगों के लिए बता रहा हूं, क्योंकि मेरा उद्देश्य कभी नहीं रहेगा कि कोई निर्दोष व्यक्ति सजा पाए या निर्दोष व्यक्ति किसी दंड का भागी हो, उसको फर्जी तरीके से कोई पैसा देना पड़े। आजकल रूटीन में ये चीज आ रही है, मैं न्यायालय में देखता हूं कि फर्जी मुकदमे, पता चला कि एक चेक किसी की पड़ी हुई है, एक उसको लीगल नोटिस भेजा और एक सौ अड़तीस का परिवाद दाखिल कर दिया, चेक लगाई, उसके खाते में पैसे नहीं है, बहुत बड़ा एक अमाउंट भर दिया। कोई लीगल लेन देन नहीं है। लीगल लेन देन जितने रुपए का हुआ है उससे अगर ज्यादा की चेक भरी गई है, ज्यादा का लीगल नोटिस भेजा गया है, तब भी एक सौ अड़तीस एन एक्ट का मुकदमा नहीं बनता है। और अगर बन गया है तो आप पहुंचे। और इसमें एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट के मुकदमे में भी सेम ट्रायल की यही पोजीशन है। इसमें परिवादी को ये साबित नहीं करना है कि इनसे मुझे इतना धन लेना था, इन्होंने मुझे चेक दिया, चेक डिसऑनर हुआ, मैं मुकदमा ले आया, ये तो प्रारंभ में ही हो जाता है। इसके ट्रायल में जो एक्यूज पर्सन है उसको ये बताना है कि मुझे इनसे कोई पैसे का कोई लेन देन नहीं है और ये चेक इनके पास कैसे आया, यही केवल बताना होता है। अगर एक्यूज पर्सन ने ये, ये बताने में सफल रहा कि मेरा ये चेक, जैसे मान लेते हैं कि कोई चेक खो गया है, उसकी आपने एफआईआर दर्ज कराई और एफआईआर दर्ज होने के बाद आपके पास उसकी सर्टिफाइड कॉपी है या जो भी कॉपी है, ऑनलाइन भी कॉपी हो सकती है, और अगर वो चेक आपके खाते में प्रोड्यूस हो रहा है, होता है, तो आप उसी समय उससे पूर्व में भी आप उन चेक्स को अपने अकाउंट में जाकर के Stop Payment करा देते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि आपको पहले से जानकारी थी कि मेरा ये चेक खो गया है, उसकी आपने एफआईआर दर्ज कराई और एफआईआर दर्ज कराने के बाद आपने बैंक में पहले से ही Stop Payment करा दिया। इसके बाद अगर वो चेक प्रोड्यूस होती है बैंक में और Stop Payment की स्थिति आती है और बाद में एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट का मुकदमा आता है, तो आप इसी प्ली को लेकर के वो मुकदमा खत्म करा सकते हैं, खत्म, आप डिस्चार्ज हो जाएंगे। तो दोस्तों, ऐसी कंडीशन अगर कोई आपके साथ गलत कर रहा है, वो फर्जी तरीके से आपसे कुछ धन की वसूली करना चाहता है, जो एक्सटोर्शन उसने एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट का मुकदमा आपके खिलाफ लाया है, तो आपको दो रेमेडी हैं। एक तो उस मुकदमे से डिस्चार्ज होइए, दूसरा ऐसे व्यक्ति के खिलाफ आप क्रिमिनल प्रोसीडिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि ये एक प्रकार की कूट रचना है कि अगर किसी व्यक्ति का चेक चो-, चोरी हो गया है, खो गया है, गिर गया है और उस पर कोई अदर पर्सन जिसको कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ है, कोई लेना देना नहीं है, कोई लेन देन ही नहीं है, और अगर वो फर्जी चेक में एक अमाउंट भरता है और अमाउंट भर करके अपने चेक, उस चेक को अपने बैंक अकाउंट में जमा करता है और डिसऑनर करा देता है, इसके बाद आपको एक लीगल नोटिस भेजता है और एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट का मुकदमा दाखिल करता है, तो ऐसे व्यक्तियों के खिलाफ आप कोर्ट में एक सौ छप्पन तीन के अंतर्गत कूट रचना किए जाने, 420 का माने धोखाधड़ी और इस तरह के और भी मामले चार सौ सड़सठ, अड़सठ, इकहत्तर भी आप लगा सकते हैं। करते हुए आप मुकदमा पंजीकृत किए जाने की एप्लीकेशन दे सकते हैं या सीधे सीधे थाने में अगर आप चाहें तो मुकदमा लिखा सकते हैं और ऐसे मुकदमे को आप एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट के मुकदमे में साक्ष्य में प्रयोग भी कर सकते हैं। दोस्तों, कभी किसी न्यायालय ने गलत व्यक्तियों को संरक्षण नहीं दिया है और ना ही हमारा अधिवक्ता समुदाय किन्हीं गलत व्यक्तियों को संरक्षण देता है। अगर आप निर्दोष हैं, आपके साथ जास्ती हो रही है, आपको नुकसान कोई पहुंचा रहा है, तो हम सभी लोग आपके साथ खड़े हैं। लेकिन अगर आप स्वच्छ हाथों से न्यायालय नहीं आए हैं, न्यायालय आकर के किसी व्यक्ति का आप उसका शोषण करना चाहते हैं, उससे धन वसूली करना चाहते हैं, तो कभी कोई अधिवक्ता, कभी कोई न्यायालय आपके साथ नहीं खड़ा होगा, बल्कि उल्टे ही आप फंसेंगे। न्यायालय न्याय का मंदिर है, वहां पर अच्छे लोगों की जो स्वच्छ हाथों से आए हैं, स्वच्छ हाथों से आने का मतलब है आप सही हैं, आप बिल्कुल नीट एंड क्लीन हैं, तब आपकी पूरी मदद की जाती है और आपके पक्ष में फैसला होता है। लेकिन अगर आप बातें तथ्यों को छिपा करके आ रहे हैं, तथ्यों को तोड़ मरोड़ करके पेश कर रहे हैं और न्यायालय द्वारा लोगों को उद्दापित, प्रताड़ित और शोषित करना चाहते हैं, तो न्यायालय से आपको ऐसी रेमेडी कभी नहीं मिलेगी। एक लोअर कोर्ट में आपको मिल भी गई तो ऊपर वाली कोर्ट में आपको परेशान ही होना पड़ेगा और हो सकता है आपके खिलाफ कोई धोखाधड़ी या 340 में फर्जी एफिडेविट देने का मुकदमा भी कोर्ट लिखवा दे। तो मेरी राय है दोस्तों कि गलत प्रोसीडिंग कभी ले ना लाएं और अगर आप वास्तव में पीड़ित हैं, आप परेशान हो रहे हैं, तो आप न्यायालय आइए और न्यायालय में पीड़ितों का ही सम्मान होता है और पीड़ितों को न्याय मिलता है। और इसी के साथ ही एक बात और कहना चाहूँगा कि अगर हमारे वीडियोज़ आप लोगों को अच्छे लगते हैं और आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करें और उसको लाइक करें। नमस्कार।